नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel smart PK education centre Rajasthan में। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Rsmssb board द्वारा जो राजस्थानी कर्मचारी चयन बोर्ड है उसके द्वारा हाल ही में दो भर्तियों की विज्ञप्ति है वो निकाली गई है, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं, हम सबसे पहली भर्ती है हमारी lab assistant की, प्रयोगशाला सहायक की भर्ती की बात करेंगे। इसकी जो बात करें स्टार्टिंग डेट की, तो 25/3/2022 से इसके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। अंतिम तिथि की बात करें तो 23/4/2022 यानी कि 25 मार्च से लेकर आप 23 अप्रैल तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो फीस पेमेंट की लास्ट डेट है वो भी आपकी क्या है, 23/4 ही दी गई है। एडमिट कार्ड आपके अभी जारी नहीं हुए हैं, परीक्षा के समय जारी हो जाएंगे। एग्ज़ाम डेट यहाँ पर सबसे पहले दी गई है 28 एवं 29 जून 2022। इसकी जो परीक्षा तिथि है वो घोषित है की जा चुकी है। संभावित तिथि है ये 28 और 29 जून। इसके अलावा बात करें इसके फीस की, फॉर्म फीस, तो इसमें जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए चार सौ पचास रुपये है। क्रीमी लेयर के जो ओबीसी के हैं, ईडब्ल्यूएस के, उनके लिए साढ़े चार सौ रुपये रखी गई है। इसके अलावा जो OBC non creamy layer candidate हैं उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपये रखी गई है। एस टी एस सी के लिए जो फीस है वो रखी गई है आपकी ढाई सौ रुपये, दो सौ पचास रुपये। इसके अलावा फॉर्म में यदि कोई गलती हो जाए, त्रुटि हो जाए, तो उसे जो करेक्शन यानी कि सही करने की जो फीस है वो तीन सौ रुपये फीस रखी गई है। तो ये हमारी lab assistant की भर्ती है। इसके अलावा इस lab assistant में एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट इसमें 18 से 40 वर्ष रखी गई है। न्यूनतम जो आयु है वो 18 वर्ष है और अधिकतम आयु 40 वर्ष रखी गई है। और ये एज काउंट होगी आपकी 1/1/2023 तक। इसके अलावा जो अन्य आपकी जो आयु में छूट होती है सरकार के नियमानुसार वो उसी अनुसार है वो लागू होगी। जैसे महिलाओं के लिए छूट होती है, इसके अलावा जो अन्य कैंडिडेट्स है ओबीसी के हैं उनके लिए भी लागू होती है, तो वो यथावत है जिस प्रकार अन्य भर्तियों में लागू रहती है।
नॉर्मल जो आपकी एज इसमें रखी गई है वो आपकी 18 वर्ष न्यूनतम और अधिकतम आयु 40 वर्ष इसमें रखी गई है। तो ये हमारी जो सबसे पहली भर्ती थी आपकी lab assistant की, प्रयोगशाला सहायक की। अगली भर्ती की हम इसमें बात करेंगे। दूसरी जो भर्ती है R S S B sorry R S S B board द्वारा जो निकाली गई है उसकी, और वो आपकी भर्ती है पशुधन सहायक की। पशुधन सहायक की भर्ती से पहले हम इसमें जो वैकेंसीज है, पोस्टें हैं, उनकी बात करेंगे। टोटल जो पोस्टें दी गई हैं वो आपकी 1012 पोस्ट है और ये आपकी lab assistant की पोस्ट है। अभी अभी टोटल पोस्ट 1012 है। इसके अलावा इन्हें कैटेगरी वाइज या पोस्ट वाइज बंटवारा है। तो सबसे पहले lab assistant साइंस के पद दिए गए हैं, इसमें कोड है इसमें एक से पाँच तक। नॉन टीएसपी के लिए 577 पोस्ट है और टीएसपी के लिए जो है 270 है। योग्यता इसमें बारहवीं पास इंटरमीडिएट साइंस स्ट्रीम के साथ होना आवश्यक है। इसके अलावा आगे जो है lab assistant है आपकी जियोग्राफी पोस्ट कोड पाँच है। नॉन टीएसपी के इसमें 123 पद हैं, टीएसपी के पाँच पद हैं। और इसकी योग्यता की बात करें तो इसमें जो बारहवीं पास ही मांगा गया है इसमें भी। इसके अलावा इसमें यदि हम बात करें थर्ड कैटेगरी की तो वो आपकी lab assistant होम साइंस की पोस्ट है। नॉन टीएसपी पैंतीस है और टीएसपी की जो पद है वो दो पद है। और इसमें आपके जो साइंस स्ट्रीम है उससे आपको बारहवीं पास मांगा गया है इसमें। और इसका जो पोस्ट कोड है वो आपका साइट सेवन है भाई, होम साइंस का, जियोग्राफी का अलग से दिए गए हैं और साइंस के अलग से हैं। तो तीनों पोस्टें इसमें। और टोटल पोस्ट की बात करें तो इसमें आपकी एक हज़ार बारह पोस्ट है टोटल, एक हज़ार बारह lab assistant की। अब हम बात करेंगे पशुधन सहायक भर्ती की। पशुधन सहायक भर्ती की बात करें तो जो स्टार्टिंग डेट है आपकी पशुधन सहायक की वो उन्नीस तीन है। क्या दी गई है आपकी? उन्नीस तीन से जो आपके फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे और अंतिम तिथि है वो आपकी सत्रह चार यानी कि उन्नीस मार्च से लेकर सत्रह अप्रैल तक ये फॉर्म आपके पशुधन सहायक के भरे जाएंगे।
एडमिट कार्ड भी इनके जारी होंगे। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो एग्ज़ाम डेट है चार अप्रैल 2022, संभावित है भाई, बदल भी सकती है, लेकिन अभी जो संभावित है लगभग यही रहने की संभावना है इसमें चार अप्रैल। इसके अलावा इसमें फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए साढ़े चार सौ रुपये, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास रुपये हैं। चार सौ पचास रुपये जो रखे गए हैं वो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, क्रीमी लेयर और जनरल कैंडिडेट के लिए। एसटी एससी के लिए आपके ढाई सौ रुपये हैं। कोरेक्शन चार्ज तीन सौ रुपये रखे गए हैं, तो ये कोरेक्शन चार्ज है। आपके यदि फार्म में कोई त्रुटि हो जाए तो उसके लिए जो फीस रखी गई है वो तीन सौ रुपये रखी गई है और ये आपकी पशुधन सहायक भर्ती के लिए रखी गई है। तो ये स्टार्टिंग और अंतिम तिथि है। स्टार्टिंग है उन्नीस मार्च और अंतिम तिथि सत्रह अप्रैल है। आगे हम पशुधन सहायक भर्ती की बात करें तो टोटल जो पद है इसमें वो पद है आपके ग्यारह सौ छत्तीस पोस्टें दी गई है। ग्यारह सौ छत्तीस पद है इसमें। ग्यारह सौ छत्तीस पदों में लाइव स्टॉक असिस्टेंट या पशुधन सहायक एक ही बात है भाई। टीएसपी के जो पद है एक सौ पचपन पद दिए गए हैं टीएसपी एरिया के। नॉन टीएसपी के नौ सौ इक्यासी पद हैं। योग्यता की बात करें तो इसमें प्लस टू मांगा गया है और जो सब्जेक्ट मांगे गए हैं प्लस टू में आपके वो है सबसे पहले आपका physics, chemistry, biology, horticulture, agriculture, इसके अलावा animal husbandry and biology in any board के द्वारा, किसी भी बोर्ड के द्वारा ये सभी सब्जेक्ट के साथ प्लस टू और इसके साथ दो साल की जो लाइव स्टॉक असिस्टेंट की जो ट्रेनिंग है इसमें मांगी गई है, वो व्यक्ति या छात्र एलिजिबल हो सकते हैं। इसके अलावा इसमें एज लिमिट की बात करें तो वही 18 से 40 वर्ष की इसमें आयु आपकी दी गई है, एज लिमिट दी गई है और ये आपकी काउंट होगी एक एक दो हज़ार तेईस तक। न्यूनतम आयु 18 वर्ष रखी गई है और अधिकतम जो आयु है वो 40 वर्ष इसमें आपके लाइव स्टॉक असिस्टेंट या पशुधन सहायक भर्ती में रखी गई है, जिसके जो टोटल पद है वो 1136 पद है। नॉन टीएसपी के इसमें नौ सौ इक्यासी पद दिए गए हैं और टीएसपी एरिया के एक सौ पचपन पद दिए गए हैं। एज की बात करें तो इसमें जो छूट है वो अन्य जो कैंडिडेट्स है ओबीसी और अन्य जो जो भी कैंडिडेट आते हैं उनके लिए अलग से छूट दी गई है जो हर भर्ती में दी जाती है। तो ये हमारी जो Rsmssb बोर्ड के द्वारा जो महत्वपूर्ण जो भर्तियां निकाली गई है, जल्दी से आप इसमें अप्लाई करें। धन्यवाद।